ना थके हैं कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी है, जज्बा है कुछ बनने का, जिंदगी में इसलिए सफ़र जारी है। Welcome to NCERT WayUpsc दोस्तों, आज जो है एक बहुत बड़ी न्यूज़ आई है। It is a very big breaking news for students of class tenth and class twelfth. अब वो न्यूज़ क्या है वो देखते हैं हम सबसे पहले, उसके बाद ये नोटिफिकेशन देखेंगे जो आपकी अभी स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा CBSE का। लेकिन उससे पहले न्यूज़ कुछ ऐसी है जैसे अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं, CBSE tenth board exam cancelled, twelfth exam postponed. अब इसका क्या मतलब है, आज ही ये न्यूज़ आई है फोर्टीन ऑफ अप्रैल को। तो देखिए CBSE ने भी अलग से फर्दर अपना नोटिफिकेशन निकाला है और आप अब, अब स्क्रीन में देख सकते हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है डेटेड फोर्टीन अप्रैल 2021 का। CBSE ने क्या बोला है, जो क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए द एग्जाम स्टैंड्स कैंसल्ड, मतलब अब exam according as of now जो CBSE की अभी का नोटिफिकेशन उसके अकॉर्डिंग एग्जाम नहीं करवाया जाएगा। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर एग्जाम नहीं करवाया जाएगा तो मतलब क्या सबको प्रमोट कर दिया जाएगा, पास कर दिया जाएगा, क्या किया जाएगा? तो वही हम देख रहे हैं इस वीडियो में। और ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं उनका जो है पोस्टपोन किया है एग्जाम, उनका एग्जाम कैंसिल नहीं किया, पोस्टपोन किया है। तो वो देखिए, अब इस नोटिफिकेशन को हम थोड़ा सा इसका डिस्कशन करते हैं इसके बारे में। तो फोर्टीन अप्रैल का आज का ही नोटिफिकेशन है। CBSE कहता है कि looking to the present situation of the pandemic and school closures and also taking in account the safety and well-being of the students, it is decided as follows. Two important decisions have been made by CBSE today, dated 14th April 2021. Here you can see the signature of, uh, control of, uh, controller of examinations, that is Sanyam Bhardwaj ji. First उन्होंने डिसाइड किया है कि जो ट्वेल्थ, uh, बोर्ड है उनके एग्जाम्स को पोस्टपोन किया जाएगा। देखिए कोरोना जो क्राइसिस है, कोविड क्राइसिस, ये क्राइसिस कुछ ऐसी हो गई है कि मतलब अब ये है और ये और एक अभी के टाइम पीरियड में तो और एक मतलब इसका जो इसकी जो वेलोसिटी है या इसका जो स्ट्रेंथ है वो और बढ़ गई है, जो हमारे लिए ह्यूमैनिटी के लिए बहुत डेंजरस है। तो इस क्राइसिस में ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा नुकसान मेरा अपना मानना है स्टडी को, एजुकेशन को हो रहा है। और इसी के कारण अब आप देख सकते हैं एग्ज़ाम्स वगैरह शेड्यूल टाइम पे हो नहीं पा रहा है। पहले ही एग्ज़ाम्स इतने लेट करवाने का डिसाइड किया था, नहीं तो हमेशा मार्च तक एग्ज़ाम्स हो जाते हैं। तो पहला उन्होंने डिसीजन, डिसीजन लिया है that the board exams for class twelfth to be held from May fourth to June fourteenth, जो उन्होंने शेड्यूल निकाला था, आर here by postpone. तो क्या किया उन्होंने, इसको पोस्टपोन किया है। सो ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम्स जो हैं वो पोस्टपोन हो गए हैं and these exams will be held hereafter. Exams होंगे ट्वेल्थ के, लेकिन वो होंगे बाद में, इन डेट्स के बाद में। फर्दर CBSE जो है रिव्यू करेगा सिचुएशंस को, और वो कब करेगा? फर्स्ट ऑफ जून 2021। मतलब इससे पहले अब एग्जाम नहीं होने वाले होंगे, इसके बाद में ही होंगे, फर्स्ट ऑफ जून के बाद में। तो the situation will be reviewed on first of June 2021 by the board and details will be shared subsequently. First of June 2021 को रिव्यू करने के बाद में डिटेल्स फर्दर बताई, बताई जाएंगी और एटलीस्ट 15 डेज का नोटिस जो है एग्जामिनेशन का वो दिया जाएगा स्टूडेंट्स को, ताकि आप सबको जो है टाइम पीरियड अच्छा मिल जाए प्रिपरेशन के लिए। ऐसा नहीं कि अचानक से ही जो एग्जामिनेशन हो जाएंगे। तो सिचुएशंस कुछ ऐसी हैं कि ऑब्वियसली एग्जाम्स ट्वेल्थ के एक तरीके से ज़रूरी होते हैं, कंपलसरी होते हैं for further studies. So therefore, जो एग्जाम्स हैं वो होंगे और CBSE फर्स्ट ऑफ जून को रिव्यू करेगा सिचुएशंस को और उसके बाद में ही एग्जाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं ट्वेल्थ ग्रेड में, तो प्लीज़ अपनी स्टडी कंटिन्यू रखिएगा। ऐसा नहीं कि कोरोना आ गया तो बहुत मज़े हो गए हैं, बढ़िया स्टडी बुक्स को और साइड में रख दो और टाइम पीरियड मिल गया हमें। एग्जामिनेशंस तो आपका होने वाला है, ये तो डिसाइडेड है CBSE भी, क्योंकि ये फर्दर स्टडी के लिए रिक्वायर्ड है, कंपलसरी एक तरीके से। ऐसी सिचुएशन हमें पिछले साल भी देखने को मिली थी, फिर एग्जाम्स करवाए गए थे बोर्ड, बोर्ड के जो थे। तो यहाँ पे भी दोबारा एक क्राइसिस आ गई है, लेकिन फर्स्ट ऑफ जून के बाद में ही CBSE इस चीज़ों को रिव्यू करके आपकी नई डेट्स फर्दर, अ, जो है वो अलॉट करेगा। कम से कम 15 डेज का आपको नोटिफिकेशन जो है वो, अ, प्रायर नोटिस दिया जाएगा, उसके बाद एग्जाम जो है कंडक्ट करवाए जाएंगे। अब सेकंड जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ग्रेड टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए, क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए, जिनका एग्जाम फोर्थ मई से सेवन जून तक होने वाला था 2021, आर हियर बाय कैंसल्ड। अब ये जो लाइन है बड़ी इंटरेस्टिंग लाइन है कि कैंसिल ही कर दिए गए इनके एग्जाम, इनके एग्जाम अब नहीं होंगे। अब जो क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स हैं उनके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर, अब कुछ बच्चों के दिमाग में तो आ ही रहा होगा कि सर <laughs> बढ़िया एग्जाम कैंसिल हो गए, सबको प्रमोट कर देंगे। तो CBSE ने यहाँ पे भी एक चीज़ बोली है कि जो, अ, किस तरीके से मार्कशीट प्रिपेयर की जाएगी, कैसे पास किया जाएगा बच्चों का, उसके लिए एक मैकेनिज्म बनाया जाएगा। और मैकेनिज्म क्या होगा, एक ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया होगा, और वो CBSE फर्दर अपनी मीटिंग्स में अब डिसाइड करेगा। अभी उन्होंने निकाला नहीं है वो क्राइटेरिया, नोटिफिकेशन जो फर्दर नोटिफिकेशन हैं वो आएंगे आपके CBSE के ऑफिशियल साइट में कुछ ही दिनों में हमें देखने को मिल जाएंगे कि क्या वो क्राइटेरिया होगा जिसके बेसिस पे बच्चों को पास किया जाएगा। तो CBSE कहता है कि the results of class tenth board will be prepared on the basis of an objective criterion to be developed by the board. So in coming days, CBSE, the board will meet and they will decide what should be the objective criterion for the class 10th students to prepare their results. उनके रिजल्ट्स को प्रिपेयर करने के लिए क्या क्राइटेरिया हो, तो उसके लिए CBSE मीटिंग्स करेगा और उसमें बाद में वो एक अपना नोटिफिकेशन इशू करके बताएगा क्या क्राइटेरिया हो जिसके बेसिस पे जो मार्कशीट्स हैं, आंसर शीट्स, जो एक तरीके से रिजल्ट है वो बनाया जाए क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अब वो जो क्राइटेरिया फर्दर CBSE इशू करेगा, अगर कोई स्टूडेंट्स उससे एग्री नहीं करता, because there are many students who सपोज कि अपने रिजल्ट से एग्री ना करें, so they will have some options that any candidate who is not satisfied with the marks allocated to him or her on the basis on this basis will be given an opportunity to sit in an exam as and when the conditions are conducive to hold the exams. CBSE यहाँ पे ये कह रहा है कि जो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन CBSE अभी डिसाइड करेगा उसके बेसिस पे अगर कोई स्टूडेंट एग्री नहीं करता उसके मार्क्स से, तो उनके लिए अलग से अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि वो एक फर्दर एग्जाम्स, उनके एग्जाम्स एक तरीके से करवाए जाएंगे कि अगर वो अपने क्राइटेरिया बेस्ड जो रिजल्ट निकाला जाएगा उससे एग्री नहीं करता तो वो फर्दर एग्जाम्स में जब सिचुएशंस अच्छी हो जाए, एग्जाम्स देने लायक बन जाए, तो CBSE फर्दर एग्जाम जो है वो कंडक्ट करवाएगा। तो ओवरऑल इसमें बस यही है कि टेंथ के एग्जाम कैंसिल हो गए हैं और ट्वेल्थ के एग्जाम्स को पोस्टपोन कर दिया गया। जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं अपनी स्टडी को जारी रखिए, कंटिन्यू कीजिए। टेंथ के जो स्टूडेंट्स हैं वो एक तरीके से स्टडी से टच में रहिए और जो फर्दर स्टडीज आपको करनी है उसके लिए प्रिपरेशन कीजिए। All the best all of you. और एक और इंपॉर्टेंट बात कि ये जो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन है, CBSE जो कह रहा है कि ना जिस टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए कि जो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन डिसाइड किया जाएगा रिजल्ट के लिए, तो जब भी ये नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पे NCERT वे यूपीएससी में हम जल्दी से जल्दी उसको भी जो है आपके साथ डिस्कस करेंगे। Let's see कब बोर्ड मीट करता है और कब जो है नया ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियन जो है वो निकालता है। तो ये आज 14 अप्रैल 2021 को एक नई लेटेस्ट न्यूज़ आई है। और जो ये कोरोना क्राइसिस है ये बहुत एक तरीके से जो सेकंड वेव कह रहे हैं इंडिया के अंदर, इसको बहुत एक मतलब खतरनाक वेव तरीके से बन गई है यहाँ पे। और we hope कि सब कुछ अच्छे से हो और you all are students, you all are aware, you all are educated. So आप अपनी सोसाइटी को भी एजुकेट कीजिए कि हमें किस तरीके से जो कुछ प्रिकॉशंस रखने हैं। Wear mask all the time whenever you go outside and even try to defer the situation that you don't need to go outside in the rush. Rush या क्राउड में आपको जाने की जरूरत ही ना पड़े। सबसे पहले तो सिचुएशन को टालिए, लेकिन अगर जाना पड़े, कोई वर्क है, कोई इंपॉर्टेंट कंपल्सन है कुछ, तो वियर मास्क एंड हैंड्स जो है वो सैनिटाइज करते रहिए। और all of you together we can defeat this crisis. अब ये जो सिचुएशन है कुछ ऐसी है कि गवर्नमेंट्स जो हैं उनके हाथ से निकल चुकी है, सीधी सी बात है। Governments can make some rules and regulations, government can aware us, now it is up to us. ये अब हम पर है सोसाइटी के रूप में कि हम सब मिलकर कैसे जो है इसका सामना करते हैं इस क्राइसिस का, कोविड क्राइसिस का। और ऑब्वियसली एजुकेशन का तो नुकसान बहुत हुआ ही है इसको कोरोना क्राइसिस से, तो स्टडी के साथ में जुड़ते रहिए और जुड़े रहिए और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कीजिए। All of you, thank you very much all of you. Stay tuned with NCERT Way UPSC. If you have not subscribed yet, please subscribe the channel and share with your friends. Here in NCERT Way UPSC, you get a good content, best content, and we study here in depth. Thank you very much all of you. Thank you.